हेलो साथियों, नमस्कार। मैं Ashish Kumar आपके अपने प्यारे YouTube channel sunrise coaching centre में आप लोग का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के बीच रिजनिंग के कुछ अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन कराने वाले हैं, जो अक्सरहा आपके railway NTPC, group D, SSC, banking इत्यादि में पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप लोग से विनती है कि अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को subscribe करें, like करें और share करें और वीडियो में अंत तक बने रहें, क्योंकि बहुत ही मज़ेदार वीडियो होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। क्वेश्चन नंबर एक आपका है, कहा गया है कि रात्रि उसी प्रकार संबंधित है दिन से जिस प्रकार मित्र संबंधित है खाली स्थान से। इस क्वेश्चन में कहा गया है कि रात्रि उसी प्रकार संबंधित है दिन से जिस प्रकार मित्र संबंधित है खाली स्थान से। तो यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि जो रात्रि है, रात्रि का संबंध दिन से, मतलब रात्रि का संबंध उल्टा, रात्रि का उल्टा दिन से। तो उसी प्रकार कहा गया है कि जो मित्र है उसका संबंध किससे होगा। ऑप्शन नंबर आपका एक है लड़की से, ऑप्शन नंबर बी है भाई से, ऑप्शन नंबर सी है शत्रु से, ऑप्शन नंबर डी है लड़का से। तो हम लोग जब जानते हैं कि जब जब रात्रि का रात्रि का उल्टा दिन है तो मित्र का उल्टा उल्टा किससे होगा, शत्रु से। तो इस प्रकार आपका क्या हो गया, option number C. Question number दो, ये क्वेश्चन कह रहा है यदि भाग का अर्थ है जोड़ना, गुना का अर्थ है घटाना, तो पंद्रह गुने नौ भाग बारह गुने चार गुने चार भाग चार का मान क्या होगा। ये देखिए इसमें कहा गया है कि जो चिन्ह है, गणितीय चिन्ह है, उसमें क्या किया गया है, फेरबदल किया गया है। तो पहले देखें कि भाग का अर्थ जोड़ना से है, मतलब भाग का बराबर जोड़ से है और गुना बराबरी है घटाव से। तो पूछ रहा है, इसका मान पूछ रहा है, तो हम लोग देखेंगे कि क्या है कि ये इंटू पंद्रह आपका गुना, गुना का अर्थ क्या है, घटाव से, तो यहाँ चिन्ह क्या हो जाएगा, घटाव हो जाएगा, इंटू अब भाग, भाग का अर्थ क्या है, भाग का अर्थ जोड़ना से है, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, जोड़ना, बारह, और गुना का अर्थ क्या है, घटाव से, तो यहाँ पे क्या कर देंगे, चार घटाव कर देंगे। और यहाँ पे गुना है, गुना का संबंध किससे है, घटाव से है, तो फिर क्या करेंगे, चार, और ये भाग है तो भाग का अर्थ किससे है, जोड़ से, तो यहाँ पे कर देंगे चार। ध्यान से देखिएगा क्या होगा, अब ये पंद्रह में से नौ जाएगा तो आपका छः बच जाएगा, प्लस बारह में से चार जाएगा आठ बच जाएगा, माइनस चार और चार जुटेगा तो क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। अब सभी को कोष्ठ से हटाते हैं तो कोष्ठ से हटाने के बाद क्या हो जाएगा, ये छः के छः हो जाएगा, ये प्लस है आगे में चिन्ह तो कोई परिवर्तन नहीं होगा, ये आपका प्लस आठ हो जाएगा। अब ये देखिए अंदर में प्लस में है, अब बाहर में माइनस में है, तो कहा गया है कि कोष्ठ के अगर बाहर माइनस का चिन्ह हो, घटाव का चिन्ह हो, तो अंदर वाला चिन्ह क्या होता है, बदल जाता है, तो आपका क्या हो जाएगा, माइनस आठ हो जाएगा। तो देखिए माइनस आठ से प्लस आठ कट गया, बराबर आपका क्या बच गया, छः बच गया। यही आपका आंसर हो गया, ये आपका ऑप्शन नंबर बी हो गया। इसमें करना था कि जो चिन्ह दिया हुआ है उसको देखिए मान दिया हुआ है, उसको उल्टा मान को जी बस लिख देना है। जैसे भाग का दिया हुआ था जोड़ से और गुना का दिया हुआ था घटाव से, तो वही चिन्ह को सिर्फ यहाँ पे क्या किया गया है, परिवर्तन कर दिया गया है। तो इस तरह से हमारा आंसर छः प्राप्त हो गया, ऑप्शन नंबर बी।
क्वेश्चन नंबर तीन, देखिए ये तीन आकृति को ध्यान से देखिए। ये सभी आकृति में गोला के बीच में संख्या लिखा हुआ है, लेकिन तीसरी आकृति में गोला में पूछ रहा है कि उसका मान क्या होगा। तो देखिए ये क्या है, पहला आकृति में तीन पाँच सात नौ, अब बीच में छः है, और दूसरी आकृति में है ये पाँच आठ दस बारह, ये सात है, और तीसरी आकृति में चार सात ग्यारह सोलह है। बीच में पूछा कि बीच में क्या आएगा, तो देखते हैं कि ये किस पैटर्न पे बना हुआ है। तो इसको देखते हैं, तो आकृति नंबर एक में देखते हैं कि ये देखिए कि क्या है कि तीन प्लस दो जोड़ते हैं तो आपका क्या हो रहा है, पाँच हो रहा है। ध्यान से देखिएगा। अब फिर पाँच में फिर दो जोड़ते हैं तो क्या हो रहा है, सात हो रहा है। फिर उसी तरह से सात में दो जोड़ते हैं तो आपका क्या हो रहा है, नौ हो रहा है। तो देखिए कि ये दो जो कॉमन है सभी में दो दो जोड़ रहे हैं, उसको जोड़ के देखिए तो क्या हो जाएगा, दो प्लस दो प्लस दो बराबर छः हो गया, जो आपका मान है जी कि बीच में दिया हुआ है। अब फिगर नंबर दो को देखिए, इसमें क्या है कि आप पाँच में कितना जोड़ेंगे कि आठ हो जाएगा, तो पाँच में तीन जोड़ेंगे तो आठ हो जाएगा। और अब कह रहा है कि आठ में कितना जोड़ेंगे कि दस बन जाएगा ये वाला, तो दो जोड़ेंगे तो क्या आपका क्या हो गया, दस हो गया। अब कह रहा है कि दस में कितना जोड़ेंगे कि वो बारह बन जाएगा, तो दस में कितना जोड़ेंगे, दो जोड़ेंगे तो क्या हो गया आपका बारह बन जाएगा। तो उसी तरह से देखिए कि आपका क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा, ये तीन प्लस दो प्लस दो बराबर आपका कितना हो गया, तीन और दो पाँच और दो सात। देखिए तो बीच वाला आ रहा है। तो उसी तरह से इसका मान ज्ञात करने के लिए उसी तरह से उसी तरह से चार में कितना जोड़ेंगे कि सात आ जाएगा, तो चार में तीन जोड़ेंगे सात आ जाएगा। अब कह रहा है कि सात में कितना जोड़ेंगे कि ग्यारह आ जाएगा, तो सात में चार जोड़ेंगे तो ग्यारह आ जाएगा। अब कह रहा है कि ग्यारह में कितना जोड़ेंगे कि सोलह आ जाएगा, तो आपको ग्यारह में पांच जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा आपका, सोलह हो जाएगा।
तो देखिए यहाँ पे अब ये क्या होगा, ये वाला क्या हो जाएगा, जुट जाएगा। तो आपका क्या हो जाएगा, तीन प्लस चार प्लस पाँच बराबर देखिएगा क्या हो रहा है, चार तीन सात और सात और पाँच बारह, यही आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन हो जाएगा, डी। मतलब कि यहाँ पे कितना कितना भरा जाएगा, ये यहाँ पे अब क्या हो जाएगा, इसका मान बारह हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बारह होगा। इसमें करना क्या था कि देखिए ध्यान से देखिएगा कि तीन था और पाँच था, तो इसमें कितना जोड़ेंगे कि पाँच बन जाएगा, तो दो जोड़ दिया हमने। फिर उसी तरह से पाँच में कितना जोड़ेंगे कि सात बन जाएगा, तो दो जोड़े तो सात बन गया। तो उसी तरह से सात में कितना जोड़ेंगे कि नौ बन जाएगा, तो दो जोड़े, और जो जो संख्या जोड़ा गया उसी को जोड़ के बीच में क्या किया गया है, लिखा गया है। तो उसी तरह से दो जोड़ दो जोड़ दो आपका क्या हो गया, छः हो गया। फिगर नंबर दो में देखिएगा, कह रहा है कि पाँच और आठ है, तो उसमें देखिए बताया गया है कि कितना है देखिए जोड़ेंगे कि आठ हो जाएगा, तो पाँच में तीन जोड़े तो आपका क्या हो गया, आठ हो गया। अब उसी तरह से आठ में कितना जोड़ेंगे कि दस बन जाएगा, तो हम क्या किए, दो जोड़े तो दस बन गया। अब कह रहा है कि दस में कितना जोड़ेंगे कि बारह बन जाएगा, तो इसमें दो जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, बारह बन जाएगा। और जो जोड़ है उसी को है कि जोड़ के है कि उसको है कि क्या करेंगे, सभी को मान लिखेंगे, तो तीन दो पाँच और दो सात आ गया। तो जस्ट लाइक दो को, दो फिगर में एक जैसा नियम फॉलो हो रहा है, तो तीसरा में भी यही क्या करेंगे, वही नियम को लागू करेंगे। तो उसी तरह से चार में कितना जोड़ेंगे कि सात हो जाएगा, तो चार में तीन जोड़ेंगे। और फिर सात में कितना जोड़ेंगे कि ग्यारह हो जाएगा, तो चार जोड़ेंगे तो ग्यारह बन जाएगा। सॉरी यहाँ पे ग्यारह होगा, ग्यारह। और कहा गया कि ग्यारह में कितना जोड़ेंगे कि सोलह बन जाएगा, तो क्या हो जाएगा, पाँच जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, सोलह बन जाएगा। तो जो जोड़ा गया संख्या उसी के जोड़ के तो बीच में डालते हैं, तो उसको सबको जोड़ेंगे तो तीन चार पाँच क्या होगा, चार तीन सात, सात पाँच बारह, आपका आंसर क्या हो गया, बारह, ऑप्शन नंबर डी हो गया। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, ये प्रतिबिंब से क्वेश्चन है, घड़ी का प्रतिबिंब से। इसमें कहा गया है कि यदि एक घड़ी में समय नौ बज के ग्यारह मिनट हुआ है तो जल प्रतिबिंब में समय होगा। मतलब पूछ रहा है कि वाटर इमेज होगा जो क्या होगा, घड़ी में समय नौ ग्यारह हुआ है तो। तो इस तरह के क्वेश्चन में हम लोग क्या करते हैं कि जो घड़ी का समय है उसको जो दिख रहा है उसको कह रहा है कि प्रतिबिंब में समय क्या होगा। तो हमने देखिए यहाँ पे एक देखिए देखते हैं नोट, यदि घड़ी का समय दिया हुआ रहे, यदि घड़ी का समय दिया हुआ रहे, यदि घड़ी का समय दिया हुआ रहे, दिया हुआ रहे तो रहे और जल प्रतिबिंब, जल प्रतिबिंब में समय पूछा जाता है, समय पूछा जाता है तो अठारह बज के तीस, अठारह बज के तीस मिनट में से घड़ी समय, घड़ी समय को घटा देते हैं, घटा देते हैं। एक और ये देख लीजिएगा कि इसको घटाने के लिए सत्रह बटा नब, सत्रह नब्बे से भी घटा सकते हैं जब मिनट का मान तीस से अधिक होता है, अधिक होता है। तो देखिए अब कह रहा है कि ये घंटा हो गया, ये क्या हो गया आपका मिनट हो गया। तो कहा गया है कि ये अट्ठारह है और तीस मिनट में से क्या करना है कि घटाना है घड़ी के समय, तो कितना है, तो घंटा में नौ घंटा है, नौ बज रहा है और ये क्या है, नौ बज के ग्यारह मिनट, तो उसमें से घटाने पर आपका क्या हो जाएगा ये, इसीलिए ये जल प्रतिबिंब बनेगा। क्या होगा, जल प्रतिबिंब, जल प्रतिबिंब। ये अठारह में से नौ जाएगा तो आपका क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा, और तीस में से ग्यारह जाएगा, दस में से एक गया तो नौ हो गया, दो में से एक गया एक हो गया, तो आपका हो गया जल प्रतिबिंब में आपका नौ बज के उन्नीस मिनट हो जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी है। देखिए इसमें कहा गया था कि जो घड़ी का समय है नौ बज के ग्यारह मिनट हो रहा है, तो पूछ रहा है जल प्रतिबिंब में समय क्या होगा। तो हम जानते हैं कि घड़ी का समय दिया हुआ रहे और जल का, जल प्रतिबिंब में समय पूछा जाता है, तो हम क्या करते हैं, इसको अठारह बज के तीस मिनट से क्या करते हैं, घड़ी के समय को घटा देते हैं। और आपको ये भी बताएं कि स्टार में कि दूसरा कि सत्रह नब्बे से भी घटा सकते हैं, लेकिन ये कब कर सकते हैं, जब मिनट का मान जो है तीस से अधिक हो। अगर यहाँ पे ये रहता, ये ग्यारह ना रह के अगर यहाँ पैंतालीस रहता तो फिर किसका यूज करते, सत्रह नब्बे में से करते, और अठारह तीस का ही वैल्यू सत्रह नब्बे है। जैसे देखिए सत्रह नब्बे है तो इसमें से एक घंटा जाएगा तो अठारह बचेगा, और ये यहाँ पे क्या बच जाएगा, तीस बच जाएगा, तो आपका क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा अठारह बज के तीस ही हो जाएगा। तो इस तरह से जल प्रतिबिंब निकालने के लिए आप क्या करें, अठारह तीस में से क्या करेंगे, घंटा को घंटा से घटा दिए और मिनट को मिनट से घटा दिए, तो इस तरह से क्या हो गया, जल प्रतिबिंब के रूप में नौ बज के उन्नीस मिनट हो जाएगा, जो ऑप्शन नंबर आपका सी है। क्वेश्चन नंबर पाँच, ये क्वेश्चन में कह रहा है यदि हवा को जल कहा जाए, जल को लाल कहा जाए, लाल को फल कहा जाए, फल को आम कहा जाए, तो मछली कहाँ रहेगी। इस तरह के क्वेश्चन में पूरा पढ़ने से मतलब नहीं रखना है, जल्दी और समय बचाने के लिए आपको क्या करना है कि जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है, जैसे इसमें पूछा जा रहा है कि तो मछली कहाँ रहेगी, पूछा जा रहा है कि मछली है जो कहाँ रहेगी, तो ये सब बातें आपको मालूम होना चाहिए व्यवहारिक ज्ञान से कि कोई भी चीज़ है जो कहाँ रहेगा, चाहे तो कैसा रंग होता है, चाहे तो कैसा आकार होता है, ये जानकारी आप लोग को होना चाहिए। तो इसमें पूछा गया है कि मछली कहाँ रहेगी। ऊपर में कुछ नहीं देखना है, सिर्फ देखना है किसको, मछली को। पूछ रहा है कि मछली कहाँ रहेगी, तो स्वाभाविक सी बात है कि मछली कहाँ रहता है, जल में रहता है। मछली जो है आपका किसमें रहता है, जल मतलब पानी में रहता है। पानी मतलब उसको क्या कहते हैं, जल। और जल आपका कि देखिए कि यहाँ पे कह रहा है कि यहाँ पे ध्यान से देखिए कि जल को क्या कहा जा रहा है, जल को क्या कहा जा रहा है, जल को लाल कहा जा रहा है, जल को लाल कहा जा रहा है। ये नहीं सोचिएगा कि हवा को जल कहा जा रहा है, वो नहीं होगा। इसमें क्वेश्चन है कि मछली कहाँ रहेगी, तो स्वाभाविक सी बात है कि मछली जल में रहती है। तो इसमें ऊपर वाले लाइन में देखना है कि जल को कहते क्या है, तो जल को क्या कहते हैं, लाल कहते हैं। मतलब इसका मतलब है कि मछली किसमें रहेगा, मछली, मछली आपका क्या हो जाएगा, लाल में रहेगा, लाल में रहेगा। ये लाल में कैसे रहेगा, क्योंकि जब जानते हैं कि मछली किसमें रहता है, जल में, और जल को किसमें कहा गया है, जल को लाल कहा गया है, इसीलिए आपका क्या हो गया आंसर, लाल हो गया, ऑप्शन नंबर सी हो गया। इस तरह के क्वेश्चन में यही करना है कि सिर्फ पूछा जाए नीचे वाला क्वेश्चन में किसी चीज के बारे में, तो देखना है, जैसे पूछा जैसे कि मछली कहाँ रहेगा, तो देखें कि मछली कहाँ रहता है, स्वाभाविक सी बात है मछली जल में रहता है। और ऊपर की लाइन में दिया हुआ है कि जल को क्या कहते हैं, लाल कहते हैं, तो लाल कहते हैं, तो इसमें मछली किसमें रहेगा आपका, लाल में रहेगा, अर्थात ऑप्शन सी होगा लाल। क्वेश्चन नंबर छः आपका ये क्वेश्चन ब्लड रिलेशन से रिश्ता संबंधी प्रश्न है। उसमें एक महिला एक पुरुष की ओर इशारा करते हुए कहती है, यह मेरे ससुर के साले का इकलौता भांजा है। क्या कहती है, यह किसके बारे में कह रहा है, वो पुरुष के बारे में इशारा करते हुए कि यह मेरे ससुर के साले का इकलौता भांजा है। इकलौता मतलब उसका भांजा कितना है, सिर्फ एक ही है। तो कहा गया क्वेश्चन में कि उस महिला का उस पुरुष से क्या संबंध है। मतलब कहने का मतलब ये हो गया कि जो महिला है वो पुरुष से किस प्रकार संबंधित है।
नहीं खुला है अब नहीं खुल रहा है मोबाइल।
तो इसमें कहा गया है कि जो महिला है वो पुरुष के साथ कैसा रिश्ता रखता है। तो इसमें ध्यान देने वाली बात है कि एक महिला है, मान लेते हैं कि ये क्या है, एक महिला है और एक इधर पुरुष है। इसके ओर इशारा कर रही है कौन? ये महिला इस पुरुष की ओर इशारा कर रही है उंगली से, या जिस तरह से बता रही है कि यह मेरे ससुर, मतलब महिला के ससुर, महिला के क्या हो गए? ससुर हो गए, ये ससुर हो गए। अब कह रहा कि ससुर के साले, तो ससुर के क्या हो गए? साले हो गए, मतलब साले जिसको कहते हैं साला। कह रहा साले का इकलौता भांजा है, ये साला का क्या है? ये ये पुरुष है, क्या है? इकलौता भांजा है। क्या है? इकलौता भांजा है। ध्यान से देखिएगा, वो महिला कह रही है कि जो पुरुष के बारे में कि मेरे ससुर के साले के इकलौते भांजा है। तो ध्यान से देखिएगा कि अगर ये पुरुष इस आदमी के क्या है, भांजा है, तो ये क्या हो गया? ये आपका ये पुरुष के लिए क्या हो गया? ये अब इधर से चलेंगे तो यहाँ पे क्या जाएगा? ये मामा बनेगा। अब देखिए ये साला है, ये ससुर मतलब कोई, देखिए ये क्या है, यहाँ पे कोई पुरुष ही है, क्योंकि ससुर कौन बनता है? पुरुष ही बनता है। तो जब ये साला है तो ये क्या हो जाएगा? इसका जीजा बन जाएगा। ये क्या हो जाएगा? जीजा, जीजा हो गया। और इसका ये महिला का ससुर है ये पुरुष, तो ये क्या हो जाएगा? उसका बहू हो जाएगी। ये आपका क्या हो जाएगा? बहू बन जाएगा। तो ध्यान से देखिएगा कि जब ये इसका जीजा हो गया, ये इसका जीजा हो गया, तो ये पुरुष इसका क्या हो गया? बेटा हो जाएगा। ये पुरुष इसका क्या हो जाएगा? बेटा हो जाएगा। जो ये पुरुष है इसके लिए क्या बन जाएगा? ये यहाँ पे बेटा बन जाएगा।
अब बेटा और ससुर हो गया तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे इसकी पत्नी हो जाएगा। मतलब कहने का मतलब हुआ कि ये महिला का ससुर हुआ और ससुर का साला हो गया, इसका क्या हो गया, ये महिला का मम ससुर हो गया। और मम ससुर का भांजा इसके लिए क्या हो जाएगा, इकलौता पूछ रहा है, इकलौता भांजा बोल रहा है, तो इसका ये पुरुष है, इस महिला के साथ कैसा संबंध है, मतलब ये पुरुष है जो महिला का क्या लगेगा, पति लगेगा। महिला पुरुष महिला का क्या है, महिला का पति है, क्योंकि इस तरह से रिश्ते में वो बता रहा है कि यहाँ पे जब ये इकलौता की बात है, अगर इकलौता शब्द नहीं रहता तो या तो पति हो सकता था या तो देवर हो सकता था, लेकिन इसमें आपको क्या डिफाइन कर दिया है कि इकलौता मतलब एक ही है, तो जब एक ही है तो इसका क्या होगा, ये पुरुष पति हो जाएगा। आपका ऑप्शन नंबर कौन हो गया, ये डी हो गया। क्वेश्चन नंबर सात कह रहा है कि यदि दस छात्रों का एक समूह आपस में एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं तो कुल कितनी बार हाथ मिलाए जाएंगे। तो इस तरह देखा गया कि एक दस छात्रों का एक समूह है जो आपस में बारी बारी से हाथ मिलाते हैं, बारी बारी से एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं। तो कहा गया कि मिलाए गए हाथों की संख्या पूछ रहा है। तो इसके लिए एक फार्मूला होता है कि एन, एन व्यक्तियों द्वारा मिलाए गए, एन व्यक्तियों द्वारा मिलाए गए हाथों की संख्या बराबर होता है, संख्या बराबर N into N minus one बटा टू। यही आपका क्या है, फार्मूला है, यही आपका फार्मूला है। जहां, जहां एन बराबर हो गया व्यक्तियों की संख्या, व्यक्तियों कह लीजिए या तो छात्र कह लीजिए, संख्या। तो देखिए ध्यान से देखिएगा कि ये कह रहा है एन व्यक्तियों द्वारा मिलाए गए छात्रों हाथों की संख्या हो जाएगा N into N minus one बटा टू। तो देखिए इसमें छात्र कितना है जी, दस छात्र है। छात्र यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, एन के जगह पर एन का मान क्या हो जाएगा, एन बराबर क्या हो जाएगा दस, ये आपका क्या हो जाएगा छात्र हो जाएगा। तो इसीलिए कह रहा है कि कितनी कुल कितनी बार हाथ मिला जाएगा, तो इसीलिए मिलाए गए हाथों की संख्या बराबर हो जाएगा आपका n into N minus one बटा टू। तो एन का मान कितना हो गया दस इंटू दस में माइनस वन बटा टू। देखिएगा ये दस हो गया और दस में से एक गया तो क्या हो जाएगा नौ बटा टू। दो से काटिए दस में कितना हो गया जी पाँच, और नौ को पाँच से गुना कर दीजिए कितना हो जाएगा आपका पैंतालीस। अतः छात्रों द्वारा छात्रों द्वारा मिलाए गए हाथों की संख्या हाथों की संख्या बराबर कितना हो जाएगा? पैंतालीस बार मिलेगा। पैंतालीस बार ये दस छात्रों के द्वारा क्या एक दूसरे से हाथ मिलाया जाएगा। आपका ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया? ऑप्शन नंबर डी। इसमें करना यही होता है कि जितना भी व्यक्ति दिया हुआ रहे उसको एन मान लेंगे और फिर क्या करेंगे, n into N minus one, एक एन माइनस वन कर देंगे, जो कुल छात्र होता है उसमें से एक घटा के बटे टू कर देंगे। तो इस तरह से काटने पर क्या हो गया कि दस इंटू दस माइनस वन बटा टू, तो दस हो गया, दस में से एक गया नौ बचा, अब बटा टू, तो दो से कि दस में कटा पाँच हो गया, तो नौ पच्चे पैंतालीस, अर्थात मिलाए गए हाथों की संख्या बराबर कितना हो गया आपका पैंतालीस आंसर। देखिए क्वेश्चन नंबर आठ, इसमें कहा गया है कि बीस बराबर है ग्यारह के, तो समानुपात एक सौ दो बराबर होगा किसके।
तो इसमें देखिए कि किस पैटर्न पे ये काम कर रहा है। ये 20 बराबर हुआ 11 के, तो हमको ऐसा ही 102 के बराबरी करना है कि यहाँ पे कौन सा संख्या होगा कि दोनों एक दूसरे के नियम को फॉलो करे, बराबर करे। तो ध्यान से देखिएगा कि 20 को देखिए कि ये 20 है, इसको है कि मैं अगर 2 से भाग दे के एक जोड़ देते हैं तो देखिए तो क्या होता है, 2 से भाग दीजिए 10 हो गया, 10 हो गया। अब 10 प्लस एक बराबर क्या हो गया आपका 11 हो गया, जो कि आपका बराबरी में दिया हुआ है 11। उसी तरह से, उसी तरह से समानुपात के बाद वाले कभी करेंगे, क्या करेंगे, 102 है उसको क्या करेंगे, 2 से भाग देंगे, उसमें क्या करेंगे, एक जोड़ देंगे। तो देखिए 2 से भाग देंगे, दो पच्चे दस, एक आपका क्या हो गया इक्यावन प्लस वन बराबर क्या हो गया बावन। ये आपका आंसर हो गया। जिस तरह से ये नियम को फॉलो कर रहा था, उसके बाद देखिए कि ये भी उसी नियम के फॉलो करने पर बनाया गया है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे जो आंसर है आपका क्या हो जाएगा बावन, मतलब ऑप्शन नंबर सी हो गया, ऑप्शन नंबर सी। इसमें किया गया था क्या कि ये 20 है वो किस तरह से सेट किया हुआ है कि 11 आ जाए। तो हमने देखा कि 20 के 2 से भाग दिया, उसमें एक जोड़े तो आपका क्या हो गया 11। ये नियम को पालन कर रहा है। तो उसी तरह से अगर ये इस नियम से बन आ रहा है तो उसी नियम से समानुपात वाले बाद या बाद वाले संख्या को करेंगे। तो 102 को हमने क्या किया, 2 से भाग दिया, एक जोड़ दिया, तो 2 से काटेंगे तो इक्यावन आ गया और उसमें एक जोड़ देंगे तो क्या हो गया आपका बावन। आपका ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया, सी हो गया। तो साथियों इसी तरह से आज के रिजनिंग के अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहीं पे समाप्त होता है। और मैं आशा करता हूं कि आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। अगर इसके बाद भी अगर कोई त्रुटि रह गया हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और साथियों अगर हमारे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को subscribe करें, लाइक करें, comment करें और share करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि जितने भी मैं वीडियो डालूंगा वो आपके नोटिफिकेशन में मिलता रहे। और बहुत सारे वीडियो हमने बना रखा है, वो हमारे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। धन्यवाद साथियों।